वेगनर मीर्विन रियारेंजमेंट और नेमेटकिन रियारेंजमेंट तो देखो वेगनर मीर्विन रियारेंजमेंट क्या होता है और नेमेटकिन रियारेंजमेंट क्या होता है इसके बारे में आपर हम बात करेंगे तीके ना तो देखो देहन देना समझना यदि किसी केता है तो इसकों करता हैँ वेगनर मीरविल रियारेंजमेंट ध्यान देना मेंने क्या बोला किसी कार्बो केतायन में में वनने वाला वन्तो है जट्राइड सिफ्ट या वन्तो एलिकल चैना किसी ब्रीजट हैड़ेड़ कमपाउंड में या बिजड कमपाउंड में तुसको नेमेटकन रियरीज़मेंट करते है तो समझ में रहे ना नेमेटकन रियरेजमेंट के जितने भी केस है ठीक है न वह इस केटेगरी में तो automatic आ जाते हैं मतलब वो Wagner Mayrwin rearrangement के case तो होंगे इसे ध्यान देना Neymatkin rearrangement के जो भी case है वो Wagner मीर्वीन rearrangement के case automatic हो जाते है वो आपके समझ में आ जाएगा आगे ठीकिन है लेकिन अभी हम सभी Wagner मीर्वीन rearrangement के case को Neymatkin rearrangement के case नहीं बोल सकते यह आपके automatic समझ में आजाएगा पले में इसके बारे में थोड़ा सा आपको explain करता हूँ ठीकिना उसके बाद फिर इन सभी examples को solve करके मैं आपको यहापर explain करूँगा समझ में आ रहा है ना तो देखो ध्यान देना समझ ना आगए देखो दू पॉइंट यहापर में लिख रहा हूँ देखो वन टो वन टो हाइट्राइट वन टो हाइट्राइट whyna 1-2-Hydryssybht or Aulkylsypht or Arane-Syft Arane-Syft inCarmoc 다들 inCarmocables is called is called is called Wegener Jahr-Myrv meir it WeINA to do that मैं एक्जाम्पल कितरो इसके एक्स्प्लेइन करते हैं CH3CH2CH2 ये कैसे, समझ में रहा है ना, अब देखो द्यान देनिस्कोर मेसे लिख दू, अभी आमको पता है इस Carbocatens के ले Alph-Hitrogen के बहुत यह है, दो Alph-IHS में, तो Alph-IHS, और आमको पता है का Arbocatens में Rearrangement होता है, एक Less Stable Carbocatens, Rearrangement दोरा More Stable Carbocatens में convert होता है, तो देखो, यहां से hydrogen shift होगा, यह क्या होगा, 1, 2 hydride shift, 1, 2, एक से दूसरी position पे जा रहा है, तो 1, 2 hydride shift, तो उस condition में क्या होगा, C, S3, C, H+, और यहां पर hydrogen जाते यहां पर हो जाएगा C, S3, समझ में रहा है, तो यह क्या होगा, 1, 2 hydride shift, समझ में रहा है, देखो, 1, 2 hydride shift, देखो, इसी तरह से next case लेकर बताता हूँ, जिस यह CH3, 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 समझ में रहा है, CH2+, ठीके, इसके अंदर alpha-H देखो, गया, alpha-H कितने हैं, देखो, यह carbocatine, इसके पासवाले carbon पर कोई H है, क्या, नहीं है, तो alpha-H यहां पर 0 है, समझ में रहा है न, अब इस methyl group को यहां से यहां पर हमने shift कर दिया, तो देखो, ध्यान दने, इस condition में क्या होगा, देखो, CH3, C, यह CH3, समझ में रहा है, यह methyl इस carbon पर चला जाएगा, तो यहां पर हो जाएगा, CH2, CH3, यह methyl इस पर चला गया है, तो CH2, CH3, लेकिन इस carbon पर आप positive उचार जाएगा, इसमें alpha-H कितने positive यहां है, alpha-H3, 3, 2, तो यहां पर हो गया, alpha-H equal 8, देखो, आपको सबको अच्छे तरह से पताए, alpha-H2 जिन एटम की सिंके, जितनी ज़्यादा होगी, stability उतनी ज़्यादा होगी, तो यहां पर एक less stable carbohydrate and more stable में convert हुआ, यहां पर भी एक less stable carbohydrate and more stable में convert हुआ, यहां पर alpha-H2 यहां पर 6 है, ठीक है न, यहां पर 1-2 hydrate shift हुआ, यहां पर देखो, 1-2 alkyl shift हुआ, methyl हुआ न, methyl भी तो alkyl है, तो यह क्या हुआ यहां पर, 1-2, यहां पर अपन लिख सकते है, रोके पर, 1-2 alkyl shift या methyl shift कर देता हूँ, यहां पर methyl, methyl shift, मतलब एक तरह से 1-2 alkyl shift का case हुआ, इसी तरह से 1-2 aryl shift भी हो सकता है, तो करने का मतलब किसी कार्बो केटाइन में, अगर हम 1-2 hydrate shift करा दे, या 1-2 alkyl shift हो, या 1-2 aryl shift हो, तो उसको हम Wegener-Mirwin rearrangement करते हैं, समझ में रहा है, के लिए रहे, यहां पर देखो, जितने भी examples लिखे हुए है, जितने भी examples लिखे हुए है, इन सभी examples में, एक कार्बो केटाइन बनेगा, और उसमें, या तो 1-2 hydrate shift होगा, या 1-2 alkyl shift, या 1-2 aryl shift, इन में से कोई न कोई साथ shift जरोर होगा, ठीके न, आगे solve करेंगे, तो automatic आपके सब को समझ में या आपर आ जाएगा, ठीके न, तो यह तो होगे, वेगनर मीरविन rearrangement, तो फिर बात करेंगे, अपन नेमेट किन rearrangement के, तो इस case में क्या होगा, देखो, उसके लिए एक statement यह आपन लिख रहा हो में वापिस, देखो, देखो दे नेमेट किन rearrangement, called नेमेट किन rearrangement, कलरियर यहां तक इसको हम काते, नेमेट किन rearrangement, तो देखो, बिजड गमपाउंड में, जो वन टु मेतल सिफ्ट होता है, तो इसको हम नेमेट किन rearrangement काते, एक example को तो इसको भी explain करता हो, जैसे मान के तो लो यह case से, यहाँ पर हमने यह बना हमने वन टो मेथिल शिफ्ट कर दिया एगे ना हमका पता है भी यह लेकिन यह पूजेट्व यह आते तो मोल इस्टबल हो जाएगा तो देखो यहां पर अब क्या बनेगा यह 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 यहां पर बन जाएगा बैए यह जो ब्रिज्ड हो गया यहां पर सीस्ट्री है इस है यह स हो गया जाएगा यहां पर फोजेटिव चार्च आ जाएगा यहां पर ओल्डेड इक हाइट्रोजन होगा इसको मिश तरह से कर देता हो यह सीस्ट्री और यहां पर पड़ यह समझ में रहे न कि तो दिखो जिए इसके कंपेरिजर में जो इसको चेक कर ओगे तो इसमें alpha H की सिंग्या इसके अंदर alpha H की सिंग्या जादा होगी देखो यह यह methyl को यह alpha H बढ़ जाएंगे न के लिए यह तक तो यह more stable होगा तो देखो यह bridged compound है bridged compound में methyl group या एक position से दूसरी position पे चला गया one से two position पे चला गया तो यह one two methyl shift है in build compound और build compound में जो one two methyl shift होगा उसे को हम nemetkin rearrangement काते हैं तो यह nemetkin rearrangement है के लिए रहे तो देखो ध्यान देना यह carbocation के अंदर one two alkal shift भी तो है तो कहने का मतलब यह carbocation के अंदर one two alkal shift है इसका मतलब सीधा सीधा यह ये वेगनर मेर्यविन rearrangement का keyश भी होगा ठीकश ने यह figur मेर मेर 21 में का Keyश भी है अं नमě snad कीन record को सीधा लिकिन इसकी बाद करते तो यह build compound है यह счит Baum 85 grounded और धिए दूंट है लेकिन इमेर मेर मेर में और मेर मेकन के के यहां पर कीशना क्पाउन्ड में जो बिजडआ का सीधेशा है ना बिजडआ कंपाउन्ड इसमें नेमेट किन रियर्डमेंट है यहँंदiscdomाय। नेमेटकिन रेरिजमेंट तो यहाँ पर जितने भी केस लिखे यह इधर के, यहाँ सीधर के जो केस है, यह नेमेटकिन रेरिजमेंट के होंगे, और उपर वाले जो केस है, यह वेगनर मेरिवेंट, हलाकि मैं बता दो आपको वेगनर मेरिवेंट में सारे ही केस आ जाएंगे क्योंकि Wegener वेर्मेन में तो ये भी आता है, लेकिन नेमेटकेन के अंदर क्या है, ब्रिजिट कमपाउंड के अंदर वण्टू मेथिलशिट आता है, मैरे साम से या थे clear हो गया होगा, तो देख ये तो सब कुछ clear हो गया होगा कि Wegener मीरिविन रियरेजमेंट से क्या मतलब है, यह one two hydride shift या alkyl shift या aryl shift है जब कटे इन वहां चैंब है किसमे बिजडी कम्पाउंड में जब चैन वेटल सेथिंट होतर में मेरे साथ से किसी को लगा तो कॉंसेप्ट आपके पता चल गए आपे इन चैंड लगगा आपके यह पता चल कि मेगोगर में unanim in reinforcement क्या है नेमेटकिन रियर्जमेंट क्या है एक्चले दोनों में डिफ्रेंस क्या है सब कुछ आपके अब किलेर हो गया होगा ठीक है न? चुकि यहाँ पर सभी एक्जामपल देको वेगलर मीरिविन के केस में ही कुछ केस नेमेटकिन रियारेजमेंट के यह आपर आ रहे थे, इसलिए मैं इन दोनों रेक्शन्स को साथ में ले लिया, और दोनों के यहां तक, चलो इदर देखो सभी, तो देखो यहां पर जितने मी केस हैं, उनको वन बाई वन यहां पर अपन कवर करते हैं, ठीक है न, देखो ध्यान देना, सबसे पहला केस यहां पर यह हो गया, यह वाला, तो देखो यहां पर हो गया, C3, C, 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 H3, और C, H3, C, H2, O, H, ठीकिन, यहां पर रेजेंट ले रखाए, एक कंसेंटेट एच्टे सपोर, डी हाइडरेटिंग एजेंट होता है, यह क्या होता है, यहां पर OH पर टेक करेगा, यहां से वाटर की फोम में बाहर निकल जाएगा, तो पोजिटिव चार्ज यहां पर आएगा, निया आएगा आएगा, तो देकि यहां पर रेजाएगा, C3, C, CH3, यहां पर CH3 और यहां पर होगे, CH2 प्लस, कुछ भी निकिया, AGTJ क्यों लिए यहां से वाटर निकल आए, बाहर, समझ में रहा है, अब देखो, यहां से यहां पर आप 1-2 मेथिल शेट कर्धो, एक्चली, थिगरूप इस पर पर जानता है, लेकिन तीनों ही मेथिल गुरूप है, सभी से में, किसी भी एक मेथिल को shift कर दो, तीनों गुरूप अलग-अलग होते तो आप उस गुरूप को shift करते हैं, जिसको shift करने पर सबसे ज्यादा इस्टेबल कार्बोकेट है न, बनता ही, आपको अलड़ी पत होगा, ठीकिन अ, इस मेथिल को यहाँ से यहाँ पर shift कर दिया पने, तो क्या बनेगा, देखो ध्यांदाने, यहाँ पर हो गया, CH3 इस कार्बन पर positive चारदा जाएगा, यहाँ पर CH2, इस CH2 जब यह CH3 यहाँ पर चुड़ेगा, समझ में आ गया, इसमें alpha-H की बात करेंगा तो यह alpha-H कितने कार्बकेटाइन है, इसके पास वाला कार्बन यह, यह और यह है, तो 3, 3, 2, कितने होगा total, 8 alpha-H, तो यहाँ पर alpha-H, 0 यहाँ पर 8 alpha-H है, alpha-H किसिंग के ज़्यादा है, इसलिए यह more stable है, यह more stable होगा, तो देखिए, यह less stable कार्बकेटाइन है, less stable, जब कि किसिंग के ज़्यादा होने के कार्ण, यह more stable है, समझ मेरान, देखिए, एक कार्बकेटाइन में पनको पता है, rearrangement कितनी भी बार हो सकता है, कितनी भी बार हो सकता है, बस condition यह है, कि परले वाले के comparison में, जश्ट बाद में बनने वाला कार्बकेटाइन, more stable होना ज़िए, और यहां पर नहीं बना सकते, यह आगे possible नहीं है, तो कुल मिलाकरपन को पता है, यह dehydrating agent है, तो finally यहां पर क्या होता है, कि dehydration के बाद, finally यहां पर alcohol से alkin बनता है, ग्यांदाना मैंने क्या बोला, जब आप concentrate h2 support से alkin को treat करते हैं, तो finally product की फोम्यापको alkin, क्या मिलती है, alkin मिल more stable alkin, more substituted alkin, अब देखो ध्यान देना समझ न, इसमें से अपन को h plus निकाल दा है, अब देखो possibility तो 2 है, देखो ध्यान देना, h यहां से जा सकता है, यह वह सकता है, दोसरी possibility यह ही, इस h को ऐसे लग दो, h यहां से जा सकता है, समझ मैंना, लेकिन अगर h यहां से जाएगा तो double bond यह आएगा, अब यहां double bond आएगा, तो इस पर substitute 1, 2 और 3 हो जाएगे, अगर मान देखो यह जाएगा, तो double bond यह आएगा, तो यह दोनों substitute होंगे, तो connect more substituted alkin आपको बनानी है, यह वाला h यहां से जाएगा, यह वाला, तो देखो ध्यान देना, यहां पर क्या होगा h plus यहां से बार निकल जाएगा, तो देखो यह हो क्या CH3, यह CH3, यहां पर इस carbon पे CH3, यहां पर आजाएगा, यहां पर double bond यहां पर CHCH3, CHCH3, अलाकि दूसरा product भी बनेगा, दूसरा कुन सा है क्या है, ह यहां से चला जाएगा, ह अगर यहां से जाएगा, तो यहां पर क्य होगा, CH2 double bond, CH2 double bond, फिर CCH3, CCH3, और इधर क्या है यहां पर CH2, CH3, CH2, CH3, लेकिन अपनको पता है, दोनों को जब compare करेंगे, तो यह more substituted है, इस double bond के साथ 1, 2, 3 substitute जुड़ाए, 1, 2, 3, 3 substitute जुड़ाए, यह more substituted है, set jab है, देखो, set jab alkin, set jab alkin, यह major product होगा, set jab alkin, more stable alkin होती है, यही major होगा, जबकि यह less substituted alkin है, less substituted alkin क्या होते है, hopmon alkin, देखो यह hopmon, hopmon alkin है, समझ में रहा है, यह actually यहां पर minor product के पौम में मिलेगे, ठीक है न, तो एक product बनाना है तो यह बनेगा, दोनों बनाने तो दोनों बनेंगे, ठीक है, लेकिन दोनों में से एक ही option में दे रका है, तो आपको फिर इस पर टिक करना है, दोनों यह उप्षन में दे रखें आपके इस पर टिक करना है एक लिए प्रोड़क्ट यह होगा यह माइनर होगा मेरे साब से क्लेर हो गया होगा ठीक है तो यह पर इस केस में किसी को कोई डाउटे नहीं होगा इसको मिटा दो कंप्लेट मिटा दो बहुत क्या तक अनिये न चीजी नन? देखो next case यहां पर लेकर देखते हैं जिस HIS case के इपनिया आपर बात कर लेते हैं जैसे यह पर यह होगा देखो यह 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 पर होगया OH समझ में रहा है ना अब देखो द्यान देन अपने को पता है कि होगा कि देखो द्यान देन सबसे पहले concentrate h test support की प्रदिन्द वह तो इतना तुम यहीं करता हो यहीं कर देता हो ताकि steps कम हो जाएगे यह h इस पर टेक करेगा यहां से water bar निकल जाएगे तो direct positive यह आएगा यही से शुरू कर देता हो हर case किस तरह से शुरू कर देगे ताकि तोड़ी steps कम हो जाएगे अब देखो अगर ring case बार वाले carbon पर positive चार्ज यह तो ring expansion का case होगा ने होगा तो देखो यहां पर हो गया ring expansion ring expansion किलर यहां तो देखो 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 देन देना होगा क्या जैसे यह carbon इस carbon के साथ bond बनाएगा तो six-membered ring बन जाएगे आप समझ में रहा है ना अब देखो यह carbon इस carbon के साथ bond बना रहा है इस carbon पर दो methyl group है और इसके पास वाले carbon पर यह पर positive चार्ड़ देखो गर किसी को doubt हो तो मैं इस तरह से explain कर देता हो देखो देहां देना नहीं है यह positive देखो यह bond हमने तोड़ दिया यह minus आजया यह plus आजया इस minus plus के बीच bond बना दो इन दोनों carbon के बीच यह अटाया यह अटाया दोनों के बीच bond बना देगे देखो यह होगा यह तो methyl group और इसके पास वाले पर positive चार्ड़ समझ में रहा है ना अब देखो यह अब group transfer का case से normal इसमें alpha 5 कितने है alpha 5 के बीच के बीच कारबन पर तो methyl group है इसके के बीच कारबन पर दो hydrogen होंगे alpha 5 यहापर दो होंगे ठीक कि ना 1-2 methyl shift हो जाएगा यह आख से यह आपर तो 1-2 methyl shift होते है क्या होगा यह methyl तो यहाँ जलाए गया ठीक कि ना अब यहाँ पर एक methyl बचेगा जैसे methyl यहाँ पर management बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं क्यों कि बिच्ट कंपाउड निया वेगनर मीरविन रियारिजमेंट तो है लेकिन नेमेटकिन निया क्योंकि बिच्ट कंपाउड नेमेटकिन रियारिजमेंट को तभी हम कहेंगे जब 1-2 methyl shift बिच्ट कंपाउड में होता है ठीक ही इसके चलो जैसे shift क्या उसी के coding बना देता हो तकि अदर्वाइज आपके confusion होगा, देखो यह पर यह देखो यह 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 पर methyl एक ही बचा, यहां से एक methyl खाच लागया इस carbon पर अब जैसे यह methyl यह पर जाएगा तो positive यहां पर आजएगा इस carbon पे already एक hydrogen तो पले सही था यह दूसरा तो methyl group यहाँ पर आया समझ में है ना अब आगे rearrangement इसमें possible नहीं है तो यहाँ से H plus बार निकलेगा और product हमको मिल जागा यह product यहाँ पर बंद जाए जिसको तलग से बंद कर जेताओ यहाँ पर methyl CH3 यहाँ पर CH3 और यहाँ पर double bond यह यहाँ से H plus बार निकल जाएगा माइनस H plus मेरे साम से clear हो गया होगा कि यहाँ पर यह arrangement क्या होगा तो इस reaction का जो final product होगा एक तो लिए यह होगा समझ मेरा एक वे doubt टेक है नहीं है ना, देखो next case लेकर देख लेते यह, यहाँ पर वह यह simple यहाँ से H plus अटेक करेगा वाटर यहाँ से बार निकलेगा तो positive charge अपर आएगा चलो देख लेते हैं तो इस case में यहाँ पर में इस तरह से इसको बना देता हो यहाँ पर कितने वे 5 membered ring है यह यहाँ पर 5 membered ring positive charge अपर देखें, 5 membered ring के जश्ट बार वाले carbon पर positive charge है देख न, 5 membered ring के जश्ट बार वाले carbon पर positive charge है तो ring expansion का case है न तो यह ring expansion का case है अच्छा अगर किसी के कोई यह confusion हो कि भई ऐसे तो मैं साथ के साथ explain कर रहा हो तो आपके कोई भी doubt ही आपन नहीं आ रहा होगा लेकिन फिर भी किस student के doubt आ रहा हो कि हमको केसे पता चलेगा कब ring expansion कराना है कब group transfer कराना है कब ring contraction कराना है समझ में आ रहा है न इस तरह के questions किसी भी student के दिमाख में यह दि आ रहे हो तो भई already से आपने पढ़ रहा होगा कार्बो केटाइनस के अंदर हम rearrangement के conditions पढ़ते है कि कब किस परकार का rearrangement आपको करवाना है तो आप सबसे पले उस content को देख लेना उस video को देख लेना जिसमें कार्बो केटाइन का rearrangement दे रहा है उसके rules बता रखे अगर problem है तो ऐसे तो किसी के भी नहीं होगी problem ठीके न क्योंकि बिल्कुल basic है already आपने पढ़ लिया होगा पले से ठीके न फिर भी अगर किसी कोई problem हो तो आप सबसे पले कार्बो केटाइन में rearrangement से सम्मंदित rules का जो वीडियो है आप उसको एक बार देख लेना सब कुछ आपके clear हो जाएगा ठीके न ऐसे आपने अल्डेडी फढ़ ले होगा फिर भी भूल गये हो तो आप दुबारा उसको देख लेना ठीके तो देखो अगर रिंग के जश्ट बार वाले पर पोजिटिव चार्ड तो रिंग एक्सपेंशन होगा तो यहां पर रिंग एक्सपेंशन है देखो ध्यान देना यह यहां से यहां पर सिफ्ट होगा समझ मेरा है तो कुल मिला कर क्या होगा देखो ध्यान देना यह six-member ring अब जैसे यह carbon अब इस carbon के साथ bond बनाएगा तो इधर भी एक six-member ring बन जाएगी ठेके ना लेकिन अपनको पता है कि यहां से bond टोटा है तो यहां पर अब क्या आएगा positive charge ठेके ना अब देखो यहां पर hydrogen है इसे more substituted alkyl बनाने है ठेके ना ऐस साथ यहां भी तोह कर सकते हैंपन एच इधर लेसकते थे लेकिन एधर क्यों नहीं रही है क्योंक इधर double bond बनाने से substitute के संक्या प्रूक्ता है क्योंकि यह double bond आने से इधर तो को इलकी prolep नहीं है लेकिन....ेधर double bond आने से यहाँ पर 1720 की संक्या बढ़ गए देको दो मेथिल एक्स्ट्रा है more substituted alkin आपको बनाने है ठीके न यह major होगा कि लिए यहाँ तक यहाँ पर भी देखो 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 यह alkin यहाँ पर बन जाएगा समझ में आ रहा है ने रहा है कि लिएरे मरे साबसे यहाँ पर कोई doubt किसी को नहीं होगा है क्या doubt नहीं न तो यह case भी समझ में आ गया होगा कि लिएरे यहाँ तक इस कमेंटर दो भाई complete चलो next case देखते है यहाँ पर देखो next case यहाँ दे रखाई यह ठीक है ना देखो दियान देना समझ ना यहाँ पर बिल्कुल सेम केस ही के h plus कटेक जैसे यहाँ पर हुआ इस oh h पर जैसे h plus कटेक यहाँ होगा यहाँ से बार निकल जाएगा अब देखो अपन चाहे तो यहाँ पर one by one कर सकते यह पिर चाहे तो question को तो रखाए सा चोटा करने के लिए आप चाहे तो सबसे पहले यहां से ही को बार निकाले यह पोजिटिव हैईगा यह रिंग expend होगी समझ में रहा है न तो 5 के जगर 6 members में कन्वोट हो जाएगी फिर same process इसके लिए करेंगे फिर same process इसके लिए करेंगे एसी questions का पर बढ़ा हो जाएगा मैं 1 सा 3 OH को यहां से बाहर निकाल देता हूँ समझ में रहा है न यहां पर positive charge फिर यहां पर 5 members ring यहां पर positive charge फिर यहां पर 5 members ring और यहां पर positive charge यहां पर OH लगा था उनको बाहर निकाल दे उनकी जगर पोजेटिव लिग दिया अब देखो ज्यान देना क्या होगा, इस रिंग के बार वाले कार्बन पर पोजिटिव चार्ज, रिंग के बार वाले कार्बन पर पोजिटिव चार्ज तो रिंग एक्सपेंशन होगा, इस रिंग के बार वाले कार्बन पर पोजिटिव चार्ज तो यहाँ पर भी एक्सपे तो दियान देना क्या होगा समझेना यह अब जैसे यह और इस कारबन के साथ बनाएगा तो यह फाइब के जगव सिख्स मेंबर रिंग यहां पर हो जाएगी इस तरह से यह अब अपन को पता है कि बॉंड यहां तोटाई ये वाला तो इस carbon पर positive charge आएगा यहाँ पर समझ मेरा इन्हार फिर देखो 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 मैं इसके बात करें तो यह भी 5 ती देख भी 6 member हो जाएगे तो यहाँ पर भी कर देते हैं 5 ती जगा 6 member ring यह और यहाँ से bond टोटाई तो इस carbon पर positive charge आएगा इसी तरस यह भी 5 ती जगा 6 member ring हो जाएगा यह carbon इस carbon के साथ bond बनाएगा तो यहाँ पर भी 6 member ring टोटाई तो इस carbon पर यहाँ पर भी positive charge आएगा समझ मेरा है अब देखो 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 देना दना क्या होगा यह यहाँ से यहाँ पर इसी तरह से more substituted बनाना यहाँ से यहाँ पर और यहाँ पर hydrogen है तो यहाँ से यहाँ पर कुल मिला गर यह इधर ही बना दो तेलो यही पर बना देता होगी है ठीक है यहाँ तो देखे डबल बॉंड यह डबल बॉंड डबल बॉंड हो गया ठीक है यहाँ पर यह six-membered ring है इस तरह से यहाँ पर भी six-membered ring और यहाँ पर भी इधर भी यह six-membered ring यह product बनेगा समझ मेरा एक कोईडा उटेक है देखो next case लेकर देखते हैं जिसे यह ले ले लेते हैं यहाँ पर भी देखो ध्यान देना समझे न यहाँ पर भी तीन case है अच्छा यहाँ पर चाते तो बन क्या है कि one by one कर सकते हैं कि पहले एक को कर आया फिर double bond आगे फिर दूसरे को कर आय पिर यहां double bond आगे पिर तीसरे को कराय पिर यहां double bond आगे लेकिन उसमें क्या process का पर लंबा हो जाता है ठीकिन होता one by one एक साथ नहीं होता बस इसको summarize करने के लिए छोटा कंड़े के लिए पर एक साथ यहाँ पर करते हैं अब इसकी बात करते हैं देखो यहाँ पर भी ती पिर तीसरे निकलेगा फिर यहां इरिजमेंट होगा 5 के जगे 6 मेंबर टरिंग बनेगी लेकिन फाइनली बनेगे 6 मेंबर टरिंग ठीकिन न यहाँ पर भी वन बाई वन करने के जगे पर मैं process को एक साथ ही यहाँ पर बता देता हूँ तीनों OH को यहां से निकाल देता हू ठीक है ना तो देखो यहां पर यह होगा इस तरह से यह होगया यहां का OH जाते यहां पर CH2 प्लस अपन चाहिए तो वन बाई वन भी कर सकते हैं यहां पर भी CH2 प्लस लेकिन मैं आपको एक साथ ही इसको बता दूगा इस तरह से अब देखो होगा क्या समझना यह 3 मेंबर इसके पास वाले कारबन भी पोजिटिव चार्च होने के कारण रिंग एक्सपेंशन आला कि 3 मेंबर रिंग में रिंग एक्सपेंशन के चांच बहुत कम होते हैं किकि मोर इस्टबल होते हैं लेकिन यहां पर तेन तीन जगए फाइनल यह आरोमेटिक कंपाउन में आगे क आँ से यहांपर होते हैं कि थीन वर प्रोशेस वन वाइं होंगे एक साथ इस तरह से नहीं होते लेकिन को च्रटा करने के लिए पंड एक साथ इसको यहांपर बता देते अब देहां देन समझना क्या होगा आपना पनको पता यह तीन कारबन रिंग के अंदर इन्सेट हो हो जाएगे तो यहाँ पर तीन त्री मेंबर डारी है कि में यह ससरूर सरूर करणाी है そ हो यह स्क्वाइब यह स्तृता दो आए या रेलिकल में समझने के लिए बताको यह कार्बन यह कार्बन है अब देखो समझना यह कार्बन यह बॉंड तो टूट गया बीच का और यह कार्बन डारेक्ट इस कार्बन से बॉंड बना लेता है तो यह कार्बन इस कार्बन से जुड़ेगा मतलब इस कार्बन से जुड़ने वाला कार्बन ही हो गया मतलब यह क तो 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 तो ये कार्बन इस कार्बन चे बोंड बना रहे तो ये कार्बन इस कार्बन चे बोंड बना रहे तो ये कार्बन इस कार्बन चे बोंड बना रहे तो ये वाला कार्बन होगा और ये कार्बन ये वाला कार्बन होगा आगया रेडिकल वाला और हमको पता है कि ये बोंड यह संदृट Oraresh p à m लेना दोबार आ पिर this carbon यह मान लेते यह से बॉंडब टोट गया तो इस carbon से इस carbon की bonding होगी ये फिर ये carbon ये समझ मेरां ये bond टोटने से carbon पर positive आ रहा है ये ठीक है ये carbon अब ये bond टोटे गया है ये carbon इस carbon के साथ bond बना रहा है तो ये फिर ये carbon ये वाला और यहां से bond टोटने के करण इस carbon पर पोnegण पे पोजिटीक आए गर्ण चार्बन के मैं लुट जाए पर यह झाया थुटीकल चाहिए मनलर सब्रस्परा कर डिर आपको बता रहे हो ना CH2, यहाँ पर यह ring हो गए, यह, ठीके न, यहाँ पर यह CH2, CH2, रहे को plus, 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 अब देखो क्या से करना है, देखो समझेने की कोशिज करना है, क्या से, देखो, यह bond अपने याँ से तोड़ धिया, यह वाला, यह वाला bond, one by one में तरफ, यह bond अपने याँ से तोड़ धिया, थेके ना अब यह बंड यहां से तोड़ने पर तेखो अब इन दोनों कार्बन के बीच बंड बना दिया तो कुल मिलाकर हमने है यहां से बंड तोडा न तो him. पो जिटिव खा देखा इगा इस कारबन कर यह है अब यहां कर पोजिटिव उठा दूढ़े समझ मेरा यह होगा फिर क्या होगा देखो देंदर यहां से हाइट्रोजन गया समझ मेरा है ना और यहां से हाइट्रोजन जाते यहां पर क्या देख डबल बॉन तो यहां पर हमने बना दिया डबल बॉन इसको बेटा देता हो यह डबल बॉन अब देखो आज ये क्या होगा समझना, देखो अब ये जो bond है यहाँ से टूटा अब इस carbon की bonding डारेक्ट इस carbon से होगी तो देखो धेहन देना, ये carbon, इस carbon के साथ अब bond बनाएगा ये थोड़ा सा सही करके बता देता हूँ यहाँ पर समझने में आपके थोड़ी से दिक्कत आ रही होगी चलो, मैं दुबाराग करता हूँ इसको ये इस तरह से, देखो, यहाँ पर ये CH2 प्लस और ये CH2 प्लस CH2 प्लस देखो समझना, ये bond यहाँ से कतम होगया, ये वाला इस कार्बन की bonding इस कार्बन से होगी यहाँ से bond टोटने कार्ण यहाँ पर पोजिटिव आ गया समझ में रहा है, ये होगया, कुल मिला यहाँ से H गया, अब यहाँ का पोजिटिव तो खतम होई जाएगा, bond बना तो यहाँ से H जाता यह सिंगल bond, फिर इसके बाद डबल bond यह बन गया, कुल मिला कर टेके न, पिर आगे होगा देको देन देना, अब समझना, ये वाला bond अब ये bond टोटा ये bond टोटा और इस कार्बन की bonding अब इस कार्बन से होगई पोजिटिव चार्ज खा जाएगा, अब यहाँ पर यहाँ का पोजिटिव खतम हो जाएगा अब यहाँ से H जाते, यहाँ पर डबल bond आ जाएगा तब यह क्या होगे फाइप मेंबर ट्रिंग, किसको आप ऐसे रिपरजेंट कर दो यह 5 मेंबर ट्रिंग, देख यह double bond, फिर यह double bond अब यहाँ पर इस कार्बन पर यह CH2+, ठीके न, फिर इस bond को आप तोड़ो और इसकी जगा bonding इस से हो जाएगी अब क्या होगा, इस bond को तोड़ा न था positive चार्ज यहाँ पर यहाँ का positive खतम अब यहाँ से hydrogen जाते, इन दोनों के बीज bond बन जाएगा, यहाँ का positive कतब तो देखे, 6 मेंबर ट्रिंग बन गई, इसको मैं ऐसे लिख सकते देखो, double, single, double, single, double, sorry, यहाँ पर क्या हो, double, single, double, single फिर double, single, इस तरह से तो आप चाहो तो one by one कर लोए, क्यों समझने के purpose से मैंने आपको बताया है, यहाँ फिर डारेक्ट भी आपके समझ में आ रहा होगा, आप इस तरह से भी आपर देख सकते हो, मेरे साब से कोई doubt आपके किसी को नहीं होगा, अच्छी तरह से समझ में आ क्या होगा, इसको मैं प्रेक्टिस करोगे, अपने आप ही, यह क्यों स्पीडली सोल कर पाओगे, तुरंत आपको पता चलता जाएगा, आगे का steps की जैसे जैसे आप सोल करोगे, आपको पता चलता जाएगा कि आगे आपको क्या करना है, समझ में ना, इनके तो जितनी प्रेक्टिस करो, उतना ही आपके लिए सही रहेगा, तो यह हो गया, अब देखो, यहां तक जितने भी case है, वो bridged compound के नहीं है, लेकिन अब आगे वाले case हैं वो bridged compound है, करने का मतलब है, आगे वाले case, especially नेमेटकिन रियारिजमेंट के आजाएगे, किसके नेमेटकिन रियारिजमेंट के, वेगनर, म नेमेटकिन रियारिजमेंट के बात करेंगों, तो नेमेटकिन रियारिजमेंट के याद के case नहीं, जो बिजड़ कंपाउंड में, one, two, methyl shift होता है, चलो यहां से अपन case लेते है, ठीक है न, देखो, यह, जैसे हम बात करें, इसकी, यहां पर देख क्या दे रखा है, यहां पर double bond ठेके न और यहां पर आपको इस तरह देदेऊ, देखो देन देन आ, अलपा pinion का case है, किसका case है, अलपा pinion, ठेक है, यह अलपा pinion, इसका case है, समझ दिया रहे, अब देखो देन देन देन, HCNC क्या मीलेगा, H+, हम और को पताए, जो यह एलकीन है, वो electrophic addition reaction देती है, CH3 इस carbon पर positive charge आएगा ठेकिन यहां पर हाइट्रोजन आएगा हाइट्रोजन को लिखने की जुरूद है नहीं यह यह यहां पर हो गया अब देखो देन देने 4-member ring है है या नहीं 4-member ring इस 4-member drink के बारवाले carbon पर positive charge आएगा बहिए पर यहां पर हमको करणा है ring expansion देखो यह ring expansion इसको तोड़ा मेसा ही बना देताओ देखो यह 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 पर ring expansion या से यह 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 यहां पर ring expansion यहां से टूटे गार इस carbon के bonding तोटा आते आप पर आ गया पोजिटिव चार्ज अब देखको मैं इसको इस तरह से बना रहा हुँ देखको यह यह जो दोकार बने यह यह वाले कार्बन यह जो ड़ेको यह दो कार्बन इसमें यह पर इस पर दो मेफिल यापर पर परेजंट है तीके न और इस ऊपर वाला जो कार्बन इस पर एक यापर मेफिल गूरुप परेजंट है समझी मारा है नहीं है किलेर यहां तक ठेक है न यह केस यहां पर हो गया अब देखो देन दना फाइनल यह पनको पता है एक HCL का एडिशन हो रहा है तो पले इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियक्शन एल की नहीं हो रहा है तो H प्लस ने तो अटेक कर दिया अब कार्बकेटैन बना कार्बकेटैन में जो रियरेजिमेंट होना तो यहां पर हो चुका इसके बाद अब F चले क्या होगा कि CL- का यहां पर आगे अटेक होगा CL minus, यहाँ पर अठेक होगा, समझी मारा है ना, तो कुल मिलाकर देको यहाँ जो शेवन्थ पोजिशन है, 1234, 566 और 7, 7th position पर यहाँ पर ELCL गूरूप है, 7th position पर जब इस्टारीक इंट्रेंट्स जादा होता है, तो endo attack होता है, यहाँपर कौन सा attack होता है, endo attack, तो CL minus का यहा टेक करेंगा, समझी में आ रहा है, तो यहां पर एक्तले यह compound बनेगा, ठेके, यहां पर यह यह हो गया, यह यहां पर दो methil, एंडोसाइड में cl चला गया, इसका मेलब यहां पर जो hydrogen होगा, वो एक्तले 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 बन जाएगा, यह यहां पर product बनेगा, इसको पन, देखो देन देने, यह क्या बन गए यहापर, बोरनिल क्लोराइड, यहापर क्या बना है, बोरनिल, बोरनिल क्लोराइड, यह यहापर बना है, ठीक है न, आपको देखो यह ऐसे भी मिल सकते हैं, इस तरह से भी, ठीक है न, जैसे यहाँ पर आपने मीरर लगा दे, मीरर लगा कि सिफ्ट कर न पड़ेगा तो देखको यहां पर यह hydrogen और यह यह फंदो इसको रसम एंड हैं यहां है यहां पर अदो दोनों से महें आप एसे बना लो कोई दिखता दोने न किलिर यहां तक किसे को डिचेको यह पारे我在 सब्सक्राइब किसी को यहां पर आप नहीं होगा समझ मेरा अब दीको नेक्स्ट केस यहां पर लेकर देखते हैं केमफीन वाला यह वाला केस ठीक ना इसको तो मिटा दो भाई मिटा इसको कम्प्लीट कोई डाउट तो नहीं यहां तक पूर्ण कैस लेकर देखते हैं जैसे नेक्स्ट केस हमने लिए यह वाला ठीक कि ना इसके बात कर लेते हैं को यहाँ पर क्या होगा 9 giorno समझ न यह यहाँ पर हमने ले ले इसको इस तरह से देखो यहाँ पर यह ब्रीज बना हुआ है यहाँ पर दो मेधिल ॉर यहाँ पर डबल आ यह वाला केस ले केस का यह केमपिन का है न ही हूई hanerenhare यह केमपीन यह पिक्स जरूरी नहीं है तो इसको अपन इस के टिगरी में रखेंगे ना नेमेट के न में कन्फिज मतों ना देखो द्यान देना इसको मैं इस तरह से बना देता हूं सबसे पहले यह six इस मेंबर ड्रिंग है इसको इस तरह से बना दो यह पर यह ठीक है यह बीच वाला ब्रीच यह पर दो मेथिल गुरूप यह यह पर यह डबल बॉन आ यह किलेर यह तक अब देखो इस पर किसका टेक करा रखा है एच सील का तो एच सील देखो एल की ने इलेक्ट्रफिलिक ए यह पर अठेक करेगा अब हमको पता इधर अलकेल गुरूप ने बॉन्ड कैसे टूटेगा इस तरह से है यह ना एच प्लस का आपको अटेक कराना है यह पर इसको तोड़ा सई कर देदा हमें एच प्लस है यह यह यहां थे किलेर यह तक तक तो देखो यहां पर बनेगा इस पर दो मेथिल गुरुप है यहां पर हाइट्रोजन जोड़ते यहां पर भी मेथिल हो जाएगा यहां पर फोजिटिव चार्ज आएगा यह ठीक है यह यहां पर हो जाएगा मेरे साब से कोई डाउट नहीं होगा सब के किलेर हो गया होगा अब देखो समझना मेनले इसको इधर स्यांच पर растा हो जाता है करदेंगधर पांड़ीच का केश कंडिशन में हम को क्या करना है किसके सामने वालब सीग्माज और फोपाटिशिपेट करुए उसको थे तो देख याँ पर एक्टली यह को हगा याँ से याँ पर समझ महा रहे ही नहीं लहाँ आपको यह याँ पर करवाना है देख oral点 spleen ए समझ नहींतोए यह यह पर फले में ads बना रहाँ पर इसमें change करके आपको दिखाओंगा, यहाँ पर यह हो गया, ठीक है ना, यह यहाँ पर दो methyl group, इस पर एक methyl group है इसे, अब देखो समझ ना, क्या किया आमने यहाँ पर इस bond को तोड़ दिया, इस वले को, यहाँ पर plus है ना, इस bond को तोड़ दिया, इस carbon की bonding, अब इस carbon से कराओ गए, यहाँ का positive खतम, अब positive का जाएगा यहाँ पर, समझ में रहा है ना, positive यहाँ जाएगा, तो देखो दियान दियान दिना, यह एक्चली क्याए कि, अगर मैं इसकी बात करों, तो NGP का case है, तो कुल मिला कर यह positive जिसमें ही यहाँ पर है, इसमें positive चार्ज यहाँ पर आ गया, तो इसके जो resonance हाइड है, उसको अपन इस तरह से बना सकते है, देखो ध्यान दिना, यह, इसकी रेजोनेंस हाइड ही इस तरह से यहाँ पर बना सकते है, देखो इस पर statele bath है, तो यह बॉन्ड यहांपर टूटा है यह बॉन्ड इसमें है इन नहीं तो यहांका बॉन्ध खत्म है तो यहांपर पर पार्सेल開ड desert partial जो बॉन्ड है गयों इसमें है लेकिन इसमेंने musi नहीं इसका फ पोजेटीव यहाँ पोजेटीव तो बीच में आप पोजेटीव बना जाएं समझ में रहा है न? यह है और यहाँ पर जो मेथिल गुरवप उसको आप satyS यहाँ पर बना जाएं समझ में रहा है न? अब देखे NGP का केस है, इस केसमें एक सली निए होगा क्या हम देखो H+, ने तो attack करी दिया, finally आपके HCL का attack करो नहीं, तो CL- यहाँ पर attack करेगा, तो CL- attack करेगा, तो यहाँ पर आप कराओ CL- का attack, यहाँ कर देखो CL-, तो यहाँ सही attack, क्योंकि हमको पता इस साइड में तो bond है, तो attack पीछे की तरफ से होगा, ठीके न, इधर bonding आ रहे, तो attack अब देखो होगा, पहले में H-D is बना रहा हो, सब कुछ बिल्कुल सेम, ठीके, देखो यह इस तरह से, क्लेर पहले सब कुछ बना रहा हो, H-D is बना रहा हो, देखो, फिर बार में मैं आपको चेंज करके दिखाऊंगा, यहाँ पर 2 मेथिल और यहाँ पर 1 मेथिल, अब द तूरा समय सई कर देता हो, इस तरह से, क्लेर यहाँ तक यह बन गया, ठीके न, अब देखो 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 देन दन इसको अपन किस तरह से कर सकते हैं, देखो, इसको इस तरह से लिखा जा सकता है, देखो, समझने के कोशिस करना है, यहाँ पर होगा क्या, देखो, ध्यान देन समझना, मैंने क्या किया, यह जो इस तरह से मैं रोटेट कर रहा हूँ, देखो, इसको इतना रोटेट कर रहा हूँ, कि यह जो टोप वोला पार्ट है, उपर चला जाए, देखो, ध्यान देन समझ ना जैसे मैं इसको rotate करोंगा तो यह जो दोनों कार्बन है वो तो यह उतले जाएगा देहान देन यह दोनों कार्बन तो कहा पर आगे यहापर अब दोके इस सी एल उपर की तरफ है इस यह, ठीक है ना, तो यहां पर नीचीक तरप की हैँगा vitrogen, अब देखो ये दोनों कारबन तो ये वाले है, इसका हमाँ ले इन दोनों कारबन से next carbon ये next carbon ये, ठीक है ना और इन दोनों कार्बन से ये ब्रिज जड़ा हुआ है तो इन दोनों क इन देना ये नेक्टकारबन ये और देखो क्लोरीन के पास वाला जो lact o कर्वन इसे एक मेथिल है तो इस होती हो प्रकत्र जोड़ेंगों कि जब सीएल रहा है थो समझ मेहरा आ लेकिना उसे को आपन चेंज करके सकते हैं इसी को चैंज करके याँ के अंध्य लगा देदा तूस्डा झा गए यहां के मेंध्यलकों यहां लगा जय कि दद एक्जाओट में तोपड़ लगावा उसकांड़ में नीच्श की तरभ तो यहां पर एक्जाओट में तो यह हो गया आईसो बोरनिल कलोराइड कलोराइड तीस अभी स्ट्रक्चर सेम है ऐसे लिख दो ऐसे लिख दो एक ही बात है आईसो बोरनिल कलोराइड का है अब देखो एक बात समझना इस केस में तो बना था बोरनिल कलोराइड इसमें बनाए आईसो बोरनिल कलोराइड द क्या difference है, देखो, सब कुछ से में, आप match करके देख सकते हूँ, सब कुछ से में, देखो, यह है, यह दो methyl, यहाँ का methyl, देखो, यहाँ पर CL, सब कुछ से में, लेकिन बस इतना सा difference है, किसमें यह endo side में है, यहाँ पर borneal chloride में जो CL है, यह endo है, जबकि यहाँ पर इसके अंदर इसके position, CL की position एक जो है, इसके लाओ इन में और कोई difference ने, सब कुछ से में, तो borneal chloride में यह जो CL है, वो endo में, endo side में है, जबकि iso bondal chloride में, CL, exo side में, इसके लाओ यहाँ पर और कोई difference आपको देखने को नहीं विलेगा, क्लियर हो गया, यहाँ तक मेरे सब से कोई doubt नहीं होगा, सब के चितर से समझ में यह आ गया होगा, ठीक है न, अच्छा, आपन बात कर रहे हैं कि, वंटो मेथलिया, अलकिल सेप्ट, इन, ब्रिजड कमपाउंड, इसी को में क्या बोलते है, नेमेट किन रियाइजमेंट, तो देखो देंदर नहीं यहाँ पर इस ब्रिजड कमपाउंड के अंदर यह, यह एलकेल शिप्ट हो रहा है ना पले यह बॉंड यहां पर बन रहा था अब यहां का जो गुरूप है वो एप्टलिक यह यह समझना देखो यह जो गुरूप है यह गुरूप पले इस कार्बन के साथ बॉंड बना रहा था अब इस कार्बन से यह गुरूप इस कार्बन प पर जिसन पर शेप्ट हो गया तो 1-2-L के लिश्फट हो गए just like 1-2-L के लिश्फट है इस तरह बाते केस से बीटर नहीं हो गारे से किसी को कोई डाूट नहीं होगा तो देखो, यहाँ पर तो अपनको पता है, concentrate H2 से पोर है, OH यहाँ पर alcohol, तो finally क्या होगा, dehydration यहाँ पर होगा, तो देखो, मैं डारेक्ट यहाँ से सुरू करूँगा, पले इस OH को तो यहाँ से बान निकाल दूँगा, तो यहाँ पर positive ले लेता हूँ, सिधा यही से सुरू क यहाँ पर तो देखो, simple से कैसे, पनको पता है, direct 1-2 methyl shift हो जाएगा, नेमेटकें रेडिजमेंट हैस है, 1-2 methyl shift, तो यहाँ पर actually यह बनेगा, देखो, 1-2 methyl shift यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर क्यों एक methyl बचेगा, यहाँ पर क्या जाएगा, positive चार्थ यह methyl यहाँ पर चला ज आतकते हैं, यह यहाँ पर double bond, ठीक है, यह methyl, यहाँ पर methyl, और यहाँ पर क्या जाएका, बीच में, double bond, यह product बन रहा है, ठीकिन, नेमेटकें हों पना सा यह, 1-2 methyl shift हो रहा है, rigid compound में तो यह नेमेटकें होगा, नेमेटकें हो गा, मेरेसाब से कोई डाउट नहीं होगा, यह इदर के सारे केस समझ में आगे अब देखो यहां पर देखते हैं तो जब ऑप दोगे तो फिर एंडोसाइड मोगा जैसे देखो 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 देंदेन दोने इस्ट्रक्टर बिल्गुल सेम है बस अंतर के किसमा ओईच एक जो है इसमें ओईच एंडो है ओए जो है दोनों में फ्रोडूक्ट से में केम्पी नहीं यहां पर बनगे संध में आ गया किले र Osman तक तौन इसकी को करके देखते हैं पर यहां पर किया होगा इस छब दिसको में एक साद यहां पर करके आपको बतांकर दोनों मैं यहां पर साथ में ही लिख देता हूँ देखो इस तरह से यह यहां पर हो गया भई इस तरह से यहां पर यह मेथिल और यहां पर हाइट्रोजन और यहां पर यह यह इस केस को भी लिख देता हूँ फ़ले यह ना, दोनों को एक साथ है ले लेंगे अपन, ठेके यहां पर यह, यह यहां पर मेथिल, यह पर देको OH endo side में है, यह यहां पर, इसके लावर कोई डिप्रेंसिल में नहीं है, अब देको द्यान दिने समझना, इसको मैंने किया Concentrate H-T-Support तो यहाँ पर यह और यहाँ से यह बाहर निकल जाएगा समझे मैं रहे हैं बाहर निकल तिस कारबन पर क्या आएगा positive charge यहाँ पर आजाएगा positive charge देखो यहाँ पर दो methyl group है इसे इसमें बिना यहाँ पर भी लगाओ ठीके और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर हाइट्रोजन है यहाँ पर आगया positive charge अब देखो देखो देखने अगर H-Plus यहाँ पर इसमें अटेक करता है तो यह एंडो साइड में है लेकिन पर H-Plus का अटेक तो इसी पर होगा और जेसे इस पर अटेक होगा तो यह पर यहाँ से बांड निकल जाएगा अब अटेक के बाद अपन को पता इस कार्बोकेटाइन पर आपने का मुलद्व कार्बोकेटाइन बं राएगा अब दोनों यह केस में जो इसम बन रही। इसमें भी इसका मतलब दोनों का जो product बनेगा आगे हो सेम बनेगा इसलिए मैंने दोनों केस को यहापर क्या किया साथ में लिया इसलिए दोनों को यहापर साथ में ले लिया समझ में आगया होगा कोई doubt नहीं होगा क्योंकि दोनों में सेम कार्वकेटाइन बन रहा है इसलिए दो बार अलग अलग लिखने के यहापर कोई आओ सकता नहीं थी मेरे साब से clear हो गया होगा अब देखो यह बन गया यहापर समझ मेरा है ना यहापर यह बन गया अब देखो आगे क्या होगा इस केस में उसके बारे में बनको बात करने किलर यह आ तक ठीक है ना तो चलो देखते ही आगे समझना आप यहाँ पर आगे क्या होगा किस तरह से आपको करना है देखो इसको में तोड़ा यू कर देता हो से इस तरह से लिखते न अब देखो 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 देन समझना यह पोजिटिव चार्ड यह पर क्या गया पोजिटिव चार्ड अब देखो समझना अमको पता इसक सामने वाला सिग्मा वोंड ही हो गें तो कुल मिलाकर एन्जीप का केस देगा या से यहाँ पर इसको इस तरह से मेंचन कर देताओ में समझ में न मतलब इस carbon की bonding है बीच का बोन टूटेगा और इस carbon की डारेक्ट bonding इस carbon हो जाएगी तो इसको में इस तरह से रिपरजेंट करणाओ देखो समझना हो याँ पर पले तम एजेटिज बन रहाओ फिर इसमें change करके बताओ आपको याँ आपर यह देखो यह यहाँ पर ब्रिजम ने बनाई दिया ठीक है ना अब देखो देहन देना समझना इस carbon की bonding इस carbon हो जाएगी तो देखो यहाँ का यह bond टूट गया अब इस carbon की bonding इस carbon हो जाएगी यह और अपनको पता इस carbon पर यहाँ पर यह methyl गूर परजेंट है जैसे यह bond यहाँ से टूटेगा तो इस carbon पर क्या जाएगा यहाँ पर positive इस राच समझ मेरा यह ने आरा तीक ना यहाँ पर इस तरस यह हो जाएगा अब देखो समझना आप द्यान देना यहाँ पर में तोड़ा इसको यू बड़ा देताओ यहाँ पर क्या एक्चल है CH2 है ना CH3 है ना यह CH3 को मैं से लिख देताओ CH2H समझ मेरा है ना तो देखो यहाँ से H प्लस निकलेगा H प्लस निकलते यहाँ पर double bond आजाएगा तो देखो माइनस H प्लस और यहाँ पर आजाएगा double bond तो देखो यहाँ पर एक्चल यह बनेगा इस तरह से यह पहले तो मैंजेटीज बना रहा हूँ इसको यहाँ से bond कदम कर देए यहाँ पर bond बनेगा अब यहाँ पर क्या जाएगा यह double bond है सब कुछ सेम बना है कुल मिला कर यहाँ पर double bond कर दिया यह यहाँ पर शमओ निकले इसको थोड़ा सा मेंजह बढ़ा कर देता It cemetery अब देखो धाँ दえーna इसको इस तरह से लिख सकते है आपर कैसे देखो समजने आप यहाँ पर क्या कर सकते देखो इसको देखो यह पर यह ना यह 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 दोनो कार भाई देखो मैं बना कर आपको explain करता हूँ किस तरह से आप कर सकते हैं देखो देन देन अपन कुछ भी नहीं करें यह जो compound इसको यू थोड़ा सा घुमा कर देखेंगे इस compound को जब यू घुमा कर देखेंगे तो देखो यह जो दोनों कारबन है वो यह आपर आजाएंगे नीचे तो यह जो दोनों कारबन है वो एक लिए है यह इस कारबन पर यह आपर double bond है समझ मेरा है न और इसके पास वाले इस कारबन पर दो methyl group है ठीक है ना अब इन दोनों कार्बन से ये दोनों कार्बन जुड़े तो इन दोनों कार्बन से ये दोनों कार्बन ये और ये और इस कार्बन पर इन दोनों कार्बन पर ये ब्रिज है और इन दोनों कार्बन क्या गिए दोनों कार्बन है तो देखो ये पस्ट टू फिर ये से लेकिन इस पर यह bridge बना हुआ है और इन दोनों carbon चे यह दोनों carbon जुड़े है तो यह जो 2 carbon है एक चली इन से जुड़े हुए यह दोनों carbon है आप चाहिए नंबरींग करके देख सकते हैं कोई इस नहीं है मेरे साव से क्लेर हो गया होगा यहां चाहित नंबरींग भी कर सकते ह यह 1 यह पर यह 2 यह 3 यह 4 यह 5 यह 6 यह 7 यहां पर भी करके देख सकते हैं देखो bridge carbon कौन सा यह वाला है तो यह यह 1 टो यह 2 फिर इसके बाद यह 3 यह 3 उसके बाद यह 4 यह 4 फिर यह 5 यह 5 यह 6 यह 6 और देखो यह पर 1 और 4 carbon से bridge बना हुआ है शेवन नंबर का तो देखो यहाँ पर यह वन और पूर कार्बन से ब्रिज जुड़ा हुआ है तो यह 7 मेंगा मेरे साब से कोई डाउट नहीं होगा अच्छी तरह समझ में आगया होगा और इसको आप चाहँ तो यह बना दो देखो यह यह जो रिंगे ना यह शिक्स मेंबर्ड रिंग यह बना देखो यह बंद कर देखे तो यह आपको दिख जाएगा, क्या बन गए यहाँ पर कंपड़ गया तो क्यम्हेंक यहावज पर चाहए आप आइसो बोरनील एल्कोल लेलो चाहए फिर बोरनील एल्कोल लेलो ऐसो लि слेलो दोनों ऐसे बात कि रहे तो यह अच्छला रूरूरेज्मेंटिक सिफ्ट्री में यह पर यहावजिंदिarm समझ मेंने नहीं, छाओ होते लिख सकते हैं, Name at was, Rearrangement यह होगा, मेरे साथ से कोई डाॉट नहीं होगा, आग एक सारा प्रोसेस आपके समझ में इंे होगा, किस तरह से आपर र正 funny है, कोई डाउट है क्या, नहीं, क्लेर ही हार तक सबीके, मिटा दिया था complete मिटा दो चलो इधर देखो देखो next case यहाँ पर लेकर देखते इस वाले case को देखो इस में क्या बनेगा चलो यहाँ पर यह बना रखाई बैई इस तरह से ठीके ना यह यहाँ पर हो गया और इस पर bridge यहाँ पर यह methyl ठीके और यहाँ पर यह दो मेथिल और यहाँ पर यह डबल बॉंड यह अब देखो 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 देना H plus H plus हो लोगे Acid condition होगी तो आपन यहाँ पर H3O plus मान सकते एक तरह से इसका क्या है कि Alkin को Alkool में convert कर रहे Acid से treat करके Water से treat करके Hydration कर रहे फाइनले देखा जाए तो देखो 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 देना समझना H plus तो यह बॉंड इस तरह से टूटे का इसका टेक खापर होगा यहाँ पर यह समझ में आए गया होगा ठीके न तो यहाँ पर यह होगा देखो यह यह यहाँ पर बिरिज यहाँ पर में आए यह बॉज्ची टीव टीक जाएगा बॉन टूटते और यह यह याँपर डि happy ई हो रहा हूं यह यह taas कि समझ में रहा है ना तो दो यह समझ मैं किसी कोई दूर कर देखो मैं इसको तूरा साथ चेंजत रूकर लिख रहा हूं देको ध्यान दिन इसको रिफ़ देता है हो कि यहां पर इस तरहां से दुखा फिक हो तो यह बिखी कैशने कि इसका एक ऐसलिषकी पर आगे ब्रुबर इता हो दो सब्में यह को यहां से आप करने कमें दोनों इक ही है हैinsi कला रही है था समझ महरा है ना अब देख के 500 लग बोन्न वंड है शिमा मोंड चीँमा वॉन्ड्न होगा एंजीपी बेइस यहां से यह पर यह यहां पर NGP होगा, इसको मिस तरह से कर जो यह यह आपर इस mत तरह से, ठीके न हम इस sink में क्या होगा, यहां पर इस तरह से हम इसको भना सकते ही, ठीके यहांपर 2 makesh recruiting है इसे, ठीके यहां पर 1 makesh है देखो यहां से तो बोन तोट गया यह वाला और यह यहां पर बन जागा यहां का अब देखो दियान देना इसका अगर resonance hybrid अपन बनाए तो इस तरह से बना सकते हैं यह यहाँ पर अमारे पास यह हो गया, देखें ब्रिज यहाँ पर बना हुआ है, यहाँ पर मेथिल, यहाँ पर दो मेथिल, यहाँ पर एक मेथिल. अब देखो समझना, अगर मैं इस्टर के बात करो तो यहाँ पर बॉंड नहीं है, जब कि यहाँ पर तो यहाँ पर पार्सल बॉंडिंग होगी, इस structure के बात करूँगा इसकी, तो यहाँ पर बॉंड है, यहाँ पर नहीं है, इसकी बात करूँगा तो यहाँ पर बॉंड है, यह एक तरसे treat कर देए आप, acidic condition ले रखे, यहाँ पर L की नहीं, तो कुल मिला कर यहाँ पर hydration होगा, finally water का addition होगा, तो देखो water का addition कर ना, अब देखो water में से क्यों OH जुड़ेगा, H plus तो finally निकली जाएगा, last में, इसलिए X आती लिख देतो, यहाँ पर direct OH जुड़ेगा, यहाँ पर methyl है, यहाँ पर 2 methyl है, यहाँ पर methyl है, अब देखो समझना होगा क्या, देखो जैसे OH उपर की तरफ यहाँ पर जुड़ेगा, OH, यहाँ पर OH जुड़ते यहाँ का इस तरह से rotate करके इसको उपर ले जाता हो, तो यह दोनों कारवन यहाँ आ जाएगा, और यह दो दोनों कार्बन इधर तो ले जाएंगे तो कुल मिलाकर यह ऐसा केस बनेगा इस तरह से यहां पर यह कि देखो समझना हमने क्या किया पल पूरा बना देता हूं देखो इस ब्रिज को तो में उपड लेगा इस ब्रिज पर क्या दो मैथिल गुरुप है इन दोनों कार्बन को में नीचे लेगा यहां पर घुमा कर जब इन दोनों कार्बन को नीचे यहां ले जाओंगा देखो यह ओएच उपर के तरफ जा रहा है ओएच तो यह दोनों कार्बन एक्टली यह यू चला गया यह तो यह ओएच तो यह ओएच तो यहां पर क्या समझ मेरा है ना ये case होगा फिर भी अगर confusion हो तो आप numbering करके देख सकते हो case से देखो ध्यान देना समझ ना यहां पर देखो numbering में करके आपको बता रहा हो यह bridge कार बने है यह तो यहां bridge से start कर दो one यह एलको ला रहा है two यहां पर three यह four फिर five यह six पर यह से हो ठीक है ना यहां पर देख लाख यह one bridge वाला one हो गया उसके बाद यह two ठीक है ना यह two तो पर हो यह चे पर देख यह three तर यह one और four one four से seven जुड़ा है तो यह one four से यह seven नमर का carbon और seven नमर के carbon पर क्या है दो methyl group पर देख आप numbering से भी match कर सकते है कोई दिक्कत नहीं यह यहां पर बन जाएगा देख आइसो बोर निवोलिया पर बनेगा ठीक है ना अच्छा यहां पर देख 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 देना यह ज इसको इस तरह से बना सकते हैं अब यह campaign है लेकिन यहां पर के यह double bond इसके पास वाला carbon alpha होगे तो alpha position पर methyl है तो इसको बोलेगे alpha methyl campaign इसको क्या बोलोगे alpha methyl campaign इसको बोलोगे ठीक है ना अब इसकी बात करो आप देख देहन देना यहां पर देखो अगर मैं इसकी बात करता हो जिसे हमने यह case ले लिया देखो देना यह OH यहां पर है यह OH इसके पास वाले carbon भी methyl group है इसको देख लो आप इसमें एक जो position पर यहां पर यह ले लो यह बस अंतर कहें कि इधर का OH अगर आप इधर लगा दोगे नहीं यहां पर इसको यहां से यहां पर तो आपको यह अंतर क्या है कि यहां पर एक methyl group extra जोड़ा है तो यह methyl isobornyl alcohol है methyl की position अपना यहां पर बता सकते है कैसे देखो देना यहां से numbering start करो 1234567 तो देख फोर position पे एक extra methyl group present है तो आइसो bornyl alcohol तो है इससे फोर मेथिल फोर पोजिशन पे एक extra methyl group है तो क्या होगा फोर मेथिल isobornyl alcohol ठीक रहा तो यह हो जाएगा फोर मेथिल isobornyl alcohol यह हो जाएगा मेरे साब से किसे और फोर मेथिल isobornyl alcohol इसको बन क्या बोलते हैं आई सो बोर ने ओल भी इसको बोलते हैं, मेरे साब से कोई डाउट नहीं होगा, सब के अच्छी तरह से समझ में आ जया हूगा, तो दिखो, वेगनर मीर्विन Rier coincidence क्या है? नेमेटकिन Rierignon Laurent क्या है? दोनों में क्या difference है? ठीके न? Rieranignment के इसले concept कहया है, सब कुछ आपकी clear हो गया होगा, और सारे example solve करने के बाद अब सब कुछ clear हो गया होगा अब इनके basis पर और कोई भी questions आ जाए और other type का example भी आपको दे दिया जाए question दे दिया जाए तो मेरे साब से आप बहुत आसानी चुछ को solve कर सकते हो किसी को कोई doubt है क्या? नहीं के लिए रहे यहां तक चला करो complete notice है